भारत के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। लगातार हम ऐसी शख्सियत से आपको मिलाते हैं जो छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया है जिन्होंने, या जो लगातार अपने क्षेत्र में अच्छे मुकाम पर हासिल हैं और अपना स्थान अच्छे वजह से बनाए हुए हैं। आज हम आपको ऐसी शख्सियत से मिलाने जा रहे हैं जिन्होंने एक्टर के क्षेत्र में, एक्टिंग के क्षेत्र में अपना नाम बनाया है और जो है मुंबई में स्थापित हैं और अलग-अलग टीवी सीरियल में और कई मूवीज़ में उन्होंने काम किया है। तो हम बात करें शाहनवाज प्रधान जी की, जो रायपुर से रहने वाले हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है। जिस तरह से आप रायपुर से एक छोटे से शहर से निकलकर आप मुंबई पहुंचे और मुंबई में आप इस मुकाम पर पहुंचे हैं कि अलग-अलग फिल्में कर रहे हैं, और किस तरह से सर आपकी जर्नी रही?
सबसे पहले तो सलाम, नमस्ते, जय जोहार। शुरुआत मेरी थिएटर से रही है। यहाँ पर आ, मैं सारा पढ़ाई लिखाई जो है मेरी रायपुर में हुई, तो गवर्नमेंट स्कूल से मैं पढ़ा हूँ, मैट्रिक वहाँ से की मैंने। वहाँ से स्कूल के फंक्शंस में जो सालाना जलसे होते हैं उससे नाटक की शुरुआत हुई। फिर यहाँ के जो एमेच्योर ग्रुप्स हैं, ड्रामा ग्रुप्स, वहाँ पे काफ़ी जो मेरे उस्ताद रहे हैं, स्वर्गीय आनंद वर्मा साहब, मिर्ज़ा मसूद साहब और जलील रिज़वी साहब, बहुत सारे ऐसे हमारे मतलब उस्ताद रहे हैं जिनके साथ मैंने यहाँ काम किया।
जी।
और उसके बाद मेरे जीवन में एक मोड़ आया और यहाँ पर हबीब तनवीर साहब आए विजिटिंग प्रोफेसर होकर रविशंकर यूनिवर्सिटी में 1984 में, और यहाँ पर उन्होंने एक वर्कशॉप किया और यहाँ के लोकल लोगों के साथ जुड़े, तो उनको मैंने ज्वाइन किया। फिर उन्होंने मुझे ऑफ़र किया कि आप हमारे साथ दिल्ली चलें और हमारा जो प्रोफेशनल ग्रुप है उनका नया थिएटर वो ज्वाइन करें। वहाँ से मेरी शुरुआत हुई, एक्चुअल थिएटर सीखा, वहाँ से मैंने काम किया। फिर 1991 से मैं मुंबई में हूँ और टेलीविज़न और फिल्म्स में काम कर रहा हूँ।
जी, देखा जाए सर, इतने छोटे शहर से आप निकलकर वहाँ पर काम कर रहे हैं और ये तो गर्व की बात है हमारे रायपुर के लिए भी कि आप वहाँ पर काम करते हैं, हम देखते हैं। कितना एक स्ट्रगल होता है मुंबई में जाना और वहाँ पर चीज़ों को हासिल करना।
हाँ, डेफिनेटली आप एक तालाब से निकलकर समंदर में जाते हैं तो वो एक फ़र्क जो है वो तो है, सामने दिखता है, है ना। तो वो सारी चीज़ों को मुझे आ, मतलब उसका एहसास हुआ मुझे वहाँ पर, और काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि आप एक सबसे पहली चीज़ तो कि मंच और कैमरा दो अलग-अलग बिल्कुल विधाएं हैं। सिनेमा और स्टेज जो है वो बिल्कुल अलग। एक्टिंग ठीक है, दोनों जगह एक ही तरह से है, लेकिन उसमें भी इंटेंसिटी का फ़र्क पड़ जाता है। जब आप स्टेज पे काम करते हैं तो थोड़ा सा लाउड एक्सप्रेशन होता है, आखिरी आदमी तक आपको अपने एक्सप्रेशन और आवाज़ पहुंचानी होती है, लेकिन कैमरा जो है वो आपके पास तक आता है। तो वो एक जो बेसिक फ़र्क है वो थोड़ा सीखने में वक्त लगा, और बस वक्त सब कुछ सिखा देता है, तो बस करते करते आज तीस साल गुजर गए हैं बॉम्बे में, और टेलीविज़न और फिल्म में काम कर रहा हूँ, और ठीक है, आप लोगों का प्यार मिल रहा है।
जी, आज आप पहुँचे हैं छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में भी वेब सीरीज़ की शूटिंग चल रही है, किस तरह की ये सीरीज़ है और क्या प्रोजेक्ट आपका भी यहाँ पर चल रहा है?
मैं फ़िलहाल आया हुआ हूँ, एक वेब सीरीज़ है जिसका नाम है अब क्या।
और ये एक थ्रिलर है और इन्वेस्टिगेशन उसमें है सारा सब कुछ। लोकल हमारे आ, कुछ प्रोड्यूसर हैं।
जी।
फ़िलहाल मैं चूँकि और कुछ रिवील नहीं कर पाऊँगा इसमें, तो इसलिए आ, बस इतना ही है कि यहाँ पे कुछ और भी बॉलीवुड के हमारे एक्टर हैं, शाहबाज खान हैं, मुश्ताक खान हैं, जावेद हैदर हैं और कुछ कलकत्ता के कलाकार हैं।
हाँ, जी, जी, ओके।
ऐसे मिला जुला के बड़ा अच्छा सा प्रोजेक्ट बन रहा है और मोस्ट प्रॉब्ली मेरा ख्याल है कि जून जुलाई तक ये आपको देखने मिल जाएगा। तो आ, और अपने शहर में काम करना इतने सालों बाद आकर वो एक अच्छा अनुभव है, तो वो चल रहा है और खुशी है मुझे इस बात की। जी।
इस दौरान देखा जाए कि सर थिएटर के बाद अब लगातार चीज़ें एडवांस होती जा रही है, फिल्म आई, अब वेब सीरीज़ का ज़माना आ गया है। तो वेब सीरीज़ में अगर हम देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें होती हैं ऐसी कि आजकल बहुत ही शब्दों का प्रयोग सीधे तौर पर कर दिया जाता है। फिल्मों में होता है कि एक सेंसरशिप होती है। तो क्या लगता है आपको कि चीज़ों में भी नेट जो अलग-अलग चीज़ें होती हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लिए भी, सीरीज़ के लिए भी, क्या उसमें सेंसरशिप की ज़रूरत है या नहीं है?
मेरा ख्याल है हो तो बेहतर है, क्योंकि भारतीय संस्कृति इन सब चीज़ों के लिए इजाज़त नहीं देती है, क्योंकि जिस तरह का हमारा इतिहास रहा है उसमें इन सब चीज़ों को असभ्य मतलब अश्लील माना जाता है ना। सा, सामान्य तौर पर हम गालियों का प्रयोग कभी नहीं करते हैं, हैं तो उस लिहाज से मेरे ख्याल से अगर हो सेंसर तो कम से कम घर के लोगों के सदस्यों के साथ बैठकर हम ये देख सकते हैं, वरना जो आजकल की स्थिति चल रही है उसमें काफ़ी दिक्कत है और गालियों का और अश्लील सीन्स का बड़ा प्रयोग होता है। तो मुझे चाहे सोच है मेरी कि इसमें बेहतर है कि हम सेंसरशिप हो।
जी, कई आपने एक वेब सीरीज़ भी की है, आपने मिर्ज़ापुर में भी रोल निभाया है, पुलिस का किरदार निभाया है। कितना मतलब कैसा काम रहा उस दौरान? और चूँकि अभी हमने बात की है तो उसमें तो उस मूवी में तो अलग ही चीज़ें हैं, अब शब्दों की भरमार पड़ी हुई है उसमें तो।
जी जी, मैं उस का एक सदस्य रहा हूँ, हिस्सा रहा हूँ उस सीरीज़ का। तो लेकिन देखिए आप बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं वो दोनों सीरीज़, इवन लोग उसके तीसरे पार्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। मुझसे हर बार पूछा जाता है कि सर कब आ रहा है तीसरा पार्ट। तो और क्या होता है ना कि वेब सीरीज़ की जो टारगेट ऑडियंस है वो 18 से 25 साल के बच्चे हैं, है ना, युवा हैं, और वो उनकी जेब में होता है मोबाइल और वो फटाक से एक बटन पे सारी चीज़ें आ गई हैं।
जी।
और इसलिए मेरा ख्याल है कि उनको टारगेट करके ही ये सारी चीज़ें बनाई जाती है जिसमें इस तरह के दृश्य मतलब परोसे जाते हैं जो उनके आ, उनका मनोरंजन करते हैं, तो इसलिए वो ज़्यादा पॉपुलर है। अब हमारा तो पेशा है तो हमको तो करना होता है, लेकिन मैं फिर भी मेरे हिस्से में अगर इस तरह का कोई सीन आए जिसे मैं अपने परिवार के साथ ना देख सकूं, वो कम से कम मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूं कि उसका हिस्सा ना बनूं, है ना। वो अब उसमें सीरीज़ में बहुत से किरदार हैं, उन्होंने कुछ किए हैं, तो वो ठीक है, वो एक हिस्सा है, कहानी का हिस्सा है, तो वो तो करना ही पड़ता है।
बहुत किरदार हैं। जी, जी।
जी।
जी, छत्तीसगढ़ सिनेमा को आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि लगातार अब एडवांस चीज़ें होती जा रही है, छत्तीसगढ़ सरकार ने फिल्म नीति भी बनाई है, अब बाहर से लोग आकर यहाँ पर शूटिंग कर रहे हैं, सब्सिडी वगैरह भी, तो किस तरह से भविष्य में देखते हैं छत्तीसगढ़ सिनेमा का?
नहीं, अच्छी शुरुआत है ये। और छत्तीसगढ़ शुरुआती दौर में जब राज्य बना और फिल्में बननी शुरू हुई तो मैंने एक फ़िल्म की थी, छत्तीसगढ़ी एक फ़िल्म है बनिहार। आ, उसके बाद फिर सौभाग्य नहीं हुआ मुझे यहाँ काम करने का, लेकिन अच्छी फ़िल्म थी वो। और अच्छे लोग हैं, सेंसिबल लोग हैं। पिछले दिनों तो काफ़ी अच्छा काम हुआ है, कुछ एक फ़िल्म को तो शायद राष्ट्रीय अवार्ड भी मिला है, तो वो एक अच्छी शुरुआत है। नए लोग आ रहे हैं, सोच अच्छी है, तो और ये जो गवर्नमेंट की तरफ से मदद मिल रही है उससे बड़ा फ़ायदा है, बड़े फ़र्क पड़ेगा। बड़े बड़े प्रोड्यूसर और डायरेक्टर आ रहे हैं, तिग्मांशु धूलिया और आपके दीक्षित साहब और बड़े लोग आ रहे हैं, तो अच्छा है, अच्छा है। और मेरे ख्याल से हमारे यहाँ स्थानीय लोगों को भी काम मिलेगा और उसमें काफ़ी अच्छा भविष्य है।
जी सर, आपने फिल्म की थी फैंटम, उसमें एक बड़ा किरदार आपने निभाया था, उस किरदार की बहुत तारीफ हुई है और जिस जब पता चला लोगों की आप रायपुर से हैं तो और लोगों ने यहाँ पे तो वाली बात ही अलग थी। तो किस तरह का वो आपका वो किरदार था और कितनी उसमें चैलेंजिंग चीज़ें आपने हाफिज़ सईद का निभाया था किरदार?
हाँ, हाफिज़ सईद एक लिए वाकई चैलेंजिंग कैरेक्टर है, क्योंकि सारी दुनिया उन्हें जानती है, नाम से तो सभी जानते हैं, चेहरे से भी, और आ, एक ज़िंदा शख्सियत हैं, मतलब तो उनको पोर्ट्रे करना ज़रा मुश्किल काम था, लेकिन फिर भी मैंने उनकी फुटेज देखी, उनके जो भाषण हैं उपलब्ध हैं यूट्यूब वगैरह पे, तो उनका बोल चाल, उनका ढंग और उनका पहनावा वगैरह वगैरह जो भी है, तो थोड़ा सा उसको कोशिश की कि कॉपी करूं, और चैलेंज था उस तरह से मतलब काम करना। और ख़ास तौर पे गेटअप ने बड़ा काम किया उस पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए, कि गेटअप जिस तरह से दिया गया था, आधा काम तो वहीं हो जाता है कि आप गेटअप से कन्विंस कर देते हैं कि हाँ ये वो शख्स है, तो ऐसा बड़ा अच्छा लगा। और उसके लिए मैं आईफा अवार्ड के लिए नॉमिनेट भी हुआ था बेस्ट विलन के लिए, तो बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा वो।
जी सर, बहुत से ऐसे कलाकार हैं जो रायपुर से निकलकर मुंबई में काम कर रहे हैं, बहुत से ऐसे बच्चे हैं, नए कलाकार हैं जो सीख रहे हैं और जाना चाहते हैं, उन्हें आप क्या संदेश देना चाहेंगे, किस तरह का मेहनत उन्हें करने की आवश्यकता है और कितना चैलेंज वहाँ पर होता है?
हाँ, मैं जैसे शुरुआत में ही मैंने कहा कि तालाब से निकलकर समंदर में जाने वाली बात है, है ना? तो आप जब वहाँ जाएंगे तो आपको तैरना तो आना चाहिए, है ना? तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी बुनियाद मजबूत हो, और बुनियाद बनती है थिएटर से। जब आप थिएटर करते हैं तो एक कॉन्फिडेंस मिलता है आपको, आपको वक्त मिलता है अपने आप को मांझने का। तो वो मैं समझता हूँ कि जितने भी नए लोग हैं उनके लिए सुझाव मेरा यही है कि अपने शहरों में जहाँ भी आप रहते हो वहाँ अगर कोई थिएटर ग्रुप है तो उसको ज्वाइन कीजिए, उनके साथ जितना वक्त आप दे सकें, एक प्रोडक्शन, दो प्रोडक्शन, साल डेढ़ साल, तो वो कम से कम आपको एक कॉन्फिडेंस देता है आपको, और अपने आप को मांझने का वक्त मिलता है। उसके बाद फिर आप अगर कोई इंस्टीट्यूट ऐसा है जो आपको एक्टिंग इंस्टीट्यूट हो, जो कैमरे की जानकारी दे दे थोड़ा बहुत, वो ज्वाइन कर लें, या फिर थिएटर करके भी आप डायरेक्ट, बहुत सारे ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने कोई तालीम नहीं ली, दिलीप कुमार साहब और ये सब, ये कोई ट्रेंड एक्टर नहीं थे, लेकिन कमाल का आज भी लोग उनको याद करते हैं। तो वो मतलब पैदाइशी गुण होता है कुछ तो, और कुछ लोग सीख के करते हैं। तो मेरा अगर सजेशन माने तो थिएटर करके फिर आप वहाँ के लिए सोचिए तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा।
जी सर, आप छत्तीसगढ़ से ही हैं, क्या आप भविष्य में ऐसा कुछ प्रोजेक्ट आप करने वाले हैं या करेंगे जो छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए या छत्तीसगढ़ के लिए कुछ बनाने की कुछ आपने कभी सोचा है ऐसा, या कुछ ऐसा कुछ मन में प्लान हो आपका?
हाँ, इच्छा तो है, इच्छा तो है। और चूँकि मैं, मैं बेसिकली तो एक्टर हूँ, लेकिन कहीं थोड़ा बहुत डायरेक्शन का भी मेरा मतलब अनुभव रहा है स्टेज पे, ख़ास करके थिएटर यहाँ मैंने काफ़ी किए हैं। एक नज़दीकी गांव है कुरुद, वहाँ मैंने एक वर्कशॉप किया था 1988 में। तो वहाँ के सारे जो हमारे मित्र हैं वो बड़ा प्यार करते हैं। अभी भी मैं आया हुआ हूँ यहाँ रायपुर, तो मैं उनसे मिलने गया था और वो लगातार काम कर रहे हैं उसके बाद से, और वो बड़ी खुशी हुई मुझे वहाँ जाकर लोगों से मिलकर। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ यहाँ के लोगों के लिए अगर मैं कर पाया भविष्य में तो ज़रूर करूँगा। जी।
तो ये थे शाहनवाज जी जिनसे हमने बातचीत की। उन्होंने बताया कि जिस तरह से छत्तीसगढ़ परिवेश से रहते हैं और आने वाले दिनों में अगर इनकी ख्वाहिश भी है कि ये छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए अगर कुछ कर पाएँ तो ये करेंगे। और जिस तरह से उन्होंने बात कही, जो OTT प्लेटफॉर्म होते हैं जिसमें अश्लील शब्दों का प्रयोग होता है, खुले तौर पर जिस तरह से नग्नता दिखाई जाती है, तो कहीं ना कहीं उसमें थोड़ी बंदिश और सेंसरशिप की भी ज़रूरत है ताकि चीज़ें फिल्टर होकर आएँ और सब परिवार के साथ इसे देख सकें। कैमरा पर्सन मिथिलेश साहू के साथ सिद्धार्थ श्रीवासन, ETV Bharat, रायपुर।